नमस्कार दोस्तों, मैं vitul sharma आप सभी का studyiq के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। भाई आज जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं वो सेट नंबर 10 है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है, क्वेश्चन को बड़े ध्यान से समझना और सीखना बहुत हेल्प करेंगे भाई आप लोगों को ये। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। और भाई ये तीन माध्यम है जहां पर आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक और टेलीग्राम, ये तीन माध्यम है जहां पर आप लोग मुझसे जुड़ सकते हैं। और इसी टेलीग्राम अकाउंट पर आपको जितने भी लेक्चर्स हैं उन सभी की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। क्लियर है? तो चलिए शुरू करते हैं आज का session. Good morning, good morning, good morning. चलिए पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, जल्दी से फटाफट आ जाइए और जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। और भाई सेशन को लाइक और शेयर भी कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। बताइए भाई, पहला क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है। पहला क्वेश्चन है क्या, उसको समझने की कोशिश करना। इसने कहा एक 36 आदमी मिलकर 140 मीटर लंबी दीवार को 21 दिन में बना सकते हैं। यदि दीवार 14 दिन में उसी औसत से बनानी, बनाई जाए जानी हो तो कितने आदमियों की आवश्यकता होगी। It means दीवार वही है और दीवार वही है तो इसका मीनिंग काम भी वही है, लेकिन जिस काम को पहले 36 आदमी 21 दिन में कर रहे थे उसी काम को अब 14 दिन में करना है। तो बताइए कितने आदमियों की हमें जरूरत होगी, ये आपको बताना है। फटाफट बताइए, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। बहुत आसान सा क्वेश्चन मैंने आपके सामने दिया, बहुत जल्दी से आप इसको बताइए। देखो सिंपल सी बात, एक बात को ध्यान से समझना कि काम तो वही का वही है, काम में कोई चेंज नहीं है, काम कोई नहीं बदला कि दीवार की लेंथ जो है वो नहीं चेंज की, तो इसका मीनिंग काम तो वही उतना का उतना ही है। बस फिर जब काम सेम है तो आप फॉर्मूला लगा दीजिए क्या भाई, M one D one equal to M two D two, M one D one equal to M two D two, ये फॉर्मूला आप लगा दीजिए। अब हमारे पास पहले कितने आदमी थे, 36 आदमी थे। कितने दिन में भाई, 21 दिन में उस काम को करते थे। अब आपसे पूछा है कितने आदमियों की हमें जरूरत होगी, कितने आदमी हो उस काम को कितने दिन में भाई, 14 डेज में कर जाएंगे। ये 14 क्लियर है, सात दूनी चौदह, सात तिया इक्कीस और दो से ये कितने भाई अट्ठारह, अट्ठारह तिया चौवन, तो एम टू की वैल्यू आ गई भाई 54 is the correct answer. तो राइट आंसर इज 54, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। Good morning, good morning, good morning भाई। हम्म, समझ में आया भाई, right answer is 54 is the correct answer. Clear है? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है, हाँ हाँ भाई प्रीवियस ईयर भी है और अलग से भी है भाई, सारे टाइप के होंगे। अब चलो ये क्वेश्चन बताओ, ये tan theta into tan sixty degree है भाई, इसको सही एक साथ ही है बेटा, वो ध्यान देना। इसने कहा tan theta equal to tan thirty degree into tan sixty degree. हाँ, अब इसकी वैल्यू, हम्म, इसकी वैल्यू बताइए, जल्दी से बताइए इसकी वैल्यू क्या होगी। चलिए भाई एसएससी जीडी भी करा दूंगा अभी, ठीक है ना, बस इसको थोड़ा सा और हो जाने दो, थोड़ा सा और एक वीक और चलने दो, फिर इसको एसएससी जीडी का भी देखेंगे, ठीक है। देखो tan theta equal to tan thirty कितना होता है वन बाई रूट थ्री, और टेन सिक्सटी कितना होता है रूट थ्री, कितनी वैल्यू आ गई वन, और टेन में वन, टेन में वन कितने डिग्री पर होता है भाई टेन फोर्टी फाइव, तो थीटा की वैल्यू तो आपकी फोर्टी फाइव आ गई। अब क्या वैल्यू फोर्टी फाइव, हाँ थीटा पूछा है या टू थीटा पूछा है भाई, टू थीटा पूछा है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो टू थीटा इक्वल टू कितना हो गया two into forty five, that is ninety degree is the correct answer. तो नाइन्टी डिग्री इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हाँ भाई प्रीवियस ईयर भी है भाई रविकांत, प्रीवियस ईयर भी है इनमें। हाँ क्लियर है। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जल्दी से बताइए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। हम्म, अगला क्वेश्चन, ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, और ये उन बच्चों के लिए है जिनको इनके कंसेप्ट पता है तो उनके लिए आधे सेकंड का है, और जिनको कंसेप्ट नहीं पता है ना उनके लिए बहुत टाइम, थोड़ा सा टाइम लगाएंगे, सोचेंगे। हमेशा याद रखो, ध्यान देना भाई। जैसे यदि मैं यहां पर दोनों की बात हो रही है, एक स्क्वायर है और एक रेक्टेंगल है, ऐसा कुछ है, और उसने ये कह दिया कि दोनों के पैरामीटर बराबर है, इट मींस जो इसका पैरामीटर है वही इसका भी पैरामीटर है, परिमाप दोनों के बराबर हैं, इसका एरिया एक्स है तो इसका एरिया वाई है, कुछ ऐसा कहा, तो इनमें से कौन सा कथन सत्य होगा। अब देखो यदि मैं आपसे एक छोटी सी बात कहता हूं कि यदि ऐसा केस आपको नजर आए, दो दोनों क्या है, देखो ये रेक्टेंगल है, ये क्या है स्क्वायर है, रेक्टेंगल के ईच एंगल 90, इसका भी 90 है, ये बात तो समझ में आती है। लेकिन भाई यहां पर केवल अपोजिट साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है, यहां पर चारों साइड इक्वल होती है। तो ऐसे केस में यदि पैरामीटर बराबर है तो हमेशा याद रखो जिसकी चारों साइड बराबर होंगी उसका एरिया हमेशा ज्यादा होगा, किससे, जिसकी अपोजिट साइड, केवल अपोजिट साइड बराबर है, तो x is greater than y। यही चीज एप्लीकेबल यहां पर भी हो जाती है। ये रोम्बस है, ये पैरेललोग्राम है। यदि मैं कहता हूं इनके पैरामीटर बराबर है, कंडीशन याद रखना कि पैरामीटर बराबर होना चाहिए, पैरामीटर क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, पैरामीटर बराबर होना चाहिए। यदि पैरामीटर बराबर है और ये रोम्बस है, ये पैरेललोग्राम है, तो यहां पर भी ऐसा ही होगा कि जो रोम्बस का एरिया है वो पैरेललोग्राम के एरिया से क्या होगा भाई, ज्यादा होगा। ये पॉइंट याद रखना। तो यहां पर जो करेक्ट आंसर है जी वो है हमारा x is greater than y, option number C is the correct answer. Option number C इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ये बिल्कुल सही आंसर है।
क्या ये बात समझ में आती है? तो भाई बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, और ये उन बच्चों के लिए जिनकी नॉलेज, जिन्हें पता है तो बहुत सही है, नहीं पता तो उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है। हाँ अब चलो भाई, उसने क्या कहा भाई, हमें दिया है ए स्क्वायर इक्वल टू, देखो क्या दिया है, ए स्क्वायर इक्वल टू क्या दिया है, B Y plus C Z, B square equal to C Z plus A X, C square equal to A X plus B Y, ऐसा कुछ दिया है। और आपसे पूछा क्या है, जरा ये देखिए, आपसे ये पूछा है कि x अपॉन में A plus X plus Y upon में B plus Y plus Z upon में c प्लस z। क्लियर है? ऐसा कुछ आपसे पूछ लिया गया। अब इसके लिए क्या करें, हाँ इसके लिए अब क्या करें, इसके लिए अब क्या करना होगा, हाँ हम्म देखिए भाई, अब ऐसे केस में क्या करना है, ऐसे केस में हमें क्या करना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। क्या दिमाग लगाना है, अब यहां पर एक बात नोट कर रहे होंगे आप, देखो यहां पर जैसे ये वैल्यूज हैं, इनमें x के साथ जो मल्टीप्लाई हो रखी है वो एक ही है दोनों केस में। b स्क्वायर की जो वैल्यू है वो C Z plus A X है, और c स्क्वायर की वैल्यू क्या है, ए एक्स प्लस बी वाई। तो इसका मीनिंग x में दोनों जगह किससे मल्टीप्लाई हो रखी है, a से। तो हम क्या करते हैं, इसमें a से ऊपर और a से नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। क्लियर। अब देखो यदि आप b की बात करते हैं, y यहां पर भी b से मल्टीप्लाई है और यहां पर भी b से मल्टीप्लाई है, तो दोनों केस में फिर यहां पर भी किससे, इसमें भी b से मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसमें भी b से मल्टीप्लाई कर देते हैं। Z की बात यदि हम करते हैं तो z के साथ जो मल्टीप्लाई हो रखी है वो c की है, यहां पर भी c की है तो इसमें भी c की है, तो यहां पर भी हम क्या कर देते हैं, c से मल्टीप्लाई, तो यहां पर भी c से मल्टीप्लाई है। अब देखो भाई, इतनी बात मैं मानता हूं सभी को समझ में आ गई होगी, हाँ। और जब इतनी बात समझ में आ गई तो अब देखो इसको क्वेश्चन क्या बन के आता है, ये बन के आया भाई हमारा ए एक्स अपॉन में नीचे जो बनेगा A square plus A X plus यहां पर बी वाई अपॉन में B square plus B Y, यहां पर सी जेड अपॉन में C square plus C Z. ऐसा कुछ समझ में आता है? क्लियर है, बात समझ में आती है, किसी को डाउट तो नहीं है? अब रही बात क्या करना है, यहां पर A square plus B square plus C square. अब देखो यहां पर ए स्क्वायर, ए स्क्वायर की वैल्यू क्या है हमें पता है, B B Y plus C Z है, तो ए एक्स अपॉन में B Y plus C Z plus A X, इसी तरह बी वाई अपॉन में बी स्क्वायर की वैल्यू क्या है, C Z plus A X plus B Y plus C Z upon में सी स्क्वायर की वैल्यू कितनी है, A X plus B Y plus C Z, ऐसा कुछ है। अब आप क्या करें कि डिनोमिनेटर सभी का क्या है, सेम है, डिनोमिनेटर सबका सेम है, तो बस इसका बेनिफिट उठाओ, और जब डिनोमिनेटर सभी का सेम है तो एलसीएम क्या आ जाएगा, A X plus B Y plus C Z LCM आया, तो ऊपर हमारे पास क्या आया भाई, ए एक्स, ये बी वाई और ये क्या भाई, सी जेड। क्लियर है? इससे इससे ये वाला पार्ट पूरा पूरा कैंसिल, तो right answer is one, option number one is the correct answer. It means option number D और आंसर इज वन। ऑप्शन नंबर तो डी है और आंसर क्या है, वन, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो option number D answer is one. ठीक है, बात समझ में आती है। कोई ऐसा बच्चा जिसको इसमें दिक्कत हो तो बताओ भाई। ये याद रखना, ये कोई ऐसा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, बस हमें देखना है कि उसी टाइप का हमें बनाना है। ठीक है भाई, सेशन को लाइक और शेयर भी कर लो, हाँ, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। आगे देखो भाई, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या कहता है। अगला क्वेश्चन ये कहता है किसी व्यक्ति ने एक घड़ी को दस परसेंट की छूट पर खरीदा। बात को ध्यान समझना, एक व्यक्ति ने क्या, एक व्यक्ति ने किस एक घड़ी को दस परसेंट की छूट पर खरीदा, यदि वह उसे बीस परसेंट की छूट पर खरीदता है तो उसे एक सौ पच्चीस रुपए कम में मिलती है। ठीक है, तो घड़ी का अंकित मूल्य बताइए भाई, अंकित मूल्य क्या होगा। अब एक बात सोचो, ध्यान सुनना, मान लो एमआरपी सौ रुपए है, बात को ध्यान समझो, एमआरपी है सौ रुपए, अब वो दस परसेंट की छूट पे खरीदेगा तो वो नब्बे की खरीदेगा, और बीस परसेंट की छूट पे खरीदेगा तो अस्सी की खरीदेगा, तो उसे कितनी सस्ती मिल रही है? आप कहेंगे सर दस रुपए सस्ती मिल रही है, लेकिन वहां तो कितने एक सौ पच्चीस, तो दस किसके बराबर है, एक सौ पच्चीस के। अरे भाई जब दस एक सौ पच्चीस के बराबर है, एमआरपी हमने कितनी मानी सौ, तो सौ किसके बराबर होगी, कितने किस, किस, किसके बराबर होगी भाई, बारह सौ पचास के। तो करेक्ट आंसर इज बारह सौ पचास, कुछ भी आंसर क्वेश्चन नहीं था, तो right answer is option number B बारह सौ पचास, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, और भाई ऐसे क्वेश्चन आएंगे बहुत जो वर्बली आप कर सकते हो। इसको वर्बली करने का तरीका इतना, ये तो बस मैंने लिख के बता दिया, आप सिंपल सा आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, पहले दस परसेंट की छूट थी, अब बीस परसेंट की छूट है, दस परसेंट की छूट बढ़ गई, दस परसेंट की छूट बढ़ने से उसके एक सौ पच्चीस रुपए कम देने पड़ रहे हैं, तो दस परसेंट एक सौ पच्चीस के बराबर है, तो हंड्रेड परसेंट बारह सौ पचास के आंसर टिक। तो right answer is twelve fifty is the correct answer, twelve fifty इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब बताओ भाई ये बात क्लियर हुई या नहीं हुई? क्लियर है ना? चलिए आगे बताओ भाई।
हाँ, अब देखो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, exam में आपके exam में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसने लिखा क्या है, x by x is to Y Z, फिर y is to Z x और z is to X Y, ये हमें दिया गया है। तो जो इनके अनुपात है, इनके व्युत्क्रमानुपातियों का मिश्र अनुपात बताइए। व्युत्क्रमानुपाती, इसका मीनिंग क्या है कि इनवर्स रेशो, इनवर्स रेशो का मीनिंग है इनके उल्टो उल्टा जो कर देंगे उसका मिश्र, इट मींस कंपाउंड रेशो, हमें कंबाइन करके रेशो क्या आ रहा है, कहने का मीनिंग ये है। अब देखो ये क्या, क्या करेंगे, इसका इनवर्स रेशो यदि हम निकालते हैं तो ये लिखा है एक्स अपॉन में वाई जेड, तो इनवर्स रेशो क्या हो जाएगा, वाई जेड अपॉन में एक्स, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा, जेड एक्स अपॉन में वाई, इसका क्या हो जाएगा, एक्स वाई अपॉन में जेड, ऐसा हो जाएगा। और इनका कंपाउंड रेशो तो इनकी मल्टीप्लाई कर दो, वाई से वाई, जेड से जेड, एक्स से एक्स, तो यहां पर ऊपर कितना आ गया, एक्स वाई जेड अपॉन में कितना भाई वन, तो ये रेशो आ गया। तो correct answer is X Y Z is to one is the correct answer, ये इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ये इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बात समझ में आती है? तो पहले हमने क्या करना था, इन्वर्स करना था, फिर क्या करना है, मिश्र अनुपात, इसका मीनिंग कंपाउंड रेशो, तो इनका मीनिंग जो भी इनका इन्वर्स रेशो आ रहा है इनकी प्रोडक्ट कर देनी है, वही इसका कंपाउंड रेशो हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कहता है। नेक्स्ट ये कहता है भाई ग्यारह सदस्यों की एक क्रिकेट टीम है, कितने खिलाड़ी हैं भाई ग्यारह, उनका औसत कितना है भाई तेईस रन है, उनका औसत कितना है तेईस रन है। तो एक बात बताओ, जब ग्यारह खिलाड़ी हैं, औसत है तेईस, तो टोटल रन कितने बनाए होंगे? तो यदि मैं कहता हूं कि ग्यारह खिलाड़ी हैं और तेईस रन उनका औसत है, तो टोटल रन कितने हो जाएंगे टू फिफ्टी थ्री होंगे या नहीं? अब उसने कहा यदि पहले खिलाड़ी ने, जो पहले वाला खिलाड़ी है उसने एक सौ तेरह रन बनाए, तो बताइए अन्य खिलाड़ियों का औसत ज्ञात कीजिए। अरे भाई जब सबसे पहले वाले ने एक सौ तेरह रन बनाए तो उसमें से एक सौ तेरह हटा दो, एक सौ तेरह हटा देंगे तो एक सौ चालीस रन बचे। अब ये एक सौ चालीस रन बाकी दस ने बनाए हैं, तो एवरेज क्या होगा? एवरेज जो होगा, एवरेज जो हो जाएगा एक सौ चालीस बटे कितना भाई दस, तो ये भाग दिया भाई, तो कितना भाई fourteen is the correct answer, option number B is the correct answer. Option number B जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? चलें आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। हम्म, ये बताओ, चलो अच्छा क्वेश्चन है, कई बार बच्चे इसको गलत करके आ जाते हैं। चलिए इसका जवाब दीजिए। इसने कहा P cube minus Q cube equal to P minus Q और ब्रैकेट में कितना है भाई P प्लस क्यू का whole square minus X P cube, ऐसा लिखा हुआ है भाई क्वेश्चन में, ऐसा हमें दिया गया है। ठीक है, ऐसा कुछ दिया गया भाई, हाँ चलिए इसका जवाब दीजिए, इसका जवाब क्या होगा? ठीक है, जल्दी से बताइए, इसका जवाब बताइए, इसका जवाब क्या होगा। तो x की वैल्यू आपको बतानी है, x की वैल्यू क्या होगी। बिल्कुल सही कहा भाई, वन जिसने आंसर दिया बिल्कुल सही दिया भाई, वन इसका बिल्कुल सही आंसर है। कैसे वन सही है अब जरा उसको देखते हैं। एक बात सोचो, P cube minus Q cube क्या होता है? A cube minus B cube, A minus B, तो that is P minus Q, और फिर दूसरे ब्रैकेट में क्या आता है भाई, A square, it means P square plus Q square plus P Q. ऐसा ही कुछ आता है, हाँ या ना? ऐसा ही तो कुछ आता है, यही तो बात समझ में आती है। अब एक बात सुनो भाई, यहां से यदि मैं इसको ओपन कर देता हूं, ये जो फॉर्मूला लिखा है यहां पर जो लिखा है, इसको यदि मैं इस पार्ट को ओपन करता हूं, देखो ये पार्ट बिल्कुल सेम है, इसे तो हटा दो। अब केवल इस पार्ट में और इस पार्ट का कंपैरिजन करना है। इसको यदि मैं यहां लिख लेता हूं तो p plus q का होल स्क्वायर क्या होगा, P square plus Q square plus two P Q minus X P Q equal to किसके भाई, P square plus Q square plus P Q. अब मेरी बात को ध्यान से समझना, P square plus Q square इधर भी है इधर भी है, तो ये तो कैंसिल आउट हो गया। अब देखो इसका मीनिंग ये होना चाहिए कि इसकी वैल्यू हमारी क्या आनी चाहिए, पी क्यू आनी चाहिए, या आप कह सकते हैं वन पी क्यू आनी चाहिए। तो टू पी क्यू में से कितना माइनस करूं कि पी क्यू आ जाए भाई, वन पी क्यू माइनस करना होगा तभी तो, तो x की वैल्यू क्या होगी भाई, वन हो जाएगी। भाई टू पी क्यू में से पी क्यू माइनस करेंगे तभी तो पी क्यू आएगा। तो हमारा जो x है, x की वैल्यू क्या होगी, वो वन होगी। तो correct answer is one, option number B is the correct answer. ठीक है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है अगला बताओ भाई। भाई सेशन को लाइक और शेयर भी कर लो, है चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। अगला बताइए नेक्स्ट क्या कहता है। उसने ये कहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में, एक टेलीफोन को दस सौ चालीस रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को चार परसेंट का लाभ हुआ। दस सौ चालीस में बेचा या एक हज़ार चालीस में बेचा तो चार परसेंट का प्रॉफिट है, तो नौ सौ पचास में बेचने पर कितने परसेंट का उसे लॉस होगा ये आपको बताना है, कितने परसेंट की, कितने प्रतिशत की उसको हानि होगी ये आपको बताना है। देखो भाई बहुत आसान सा तरीका है, देखो हमें निकालना है परसेंटेज लॉस, कितने परसेंट का लॉस है ये हमें दिखाना है। अब उसके लिए क्या करें, उसके लिए हमें एक छोटा सा काम करना पड़ेगा। क्या कि भाई यदि मैं आपसे कहता हूं जब मैं दस सौ चालीस में एक हज़ार चालीस में बेच रहा हूं तो मुझे चार परसेंट का लाभ है, तो कहने का मीनिंग ये है कि हम इट मीन्स वो कॉस्ट प्राइस का कितना है, 104 परसेंट है। भाई चार परसेंट का लाभ का मीनिंग क्या है कि वो कॉस्ट प्राइस का 104 परसेंट है। कॉस्ट प्राइस का कितना परसेंट है, 104 परसेंट है। अब लेकिन यहां पर यदि 950 में बेचेंगे तो कितना परसेंट बन रहा है, कॉस्ट प्राइस का कितना परसेंट बन रहा है, बस ये देखो। कॉस्ट प्राइस अपने आप में 100 परसेंट होता है, तो बस यहीं से देखो 104 इंटू कितना भाई 950 अपॉन में कितना है, ऐसा कुछ, ये 10 बार, इसके जीरो से ये जीरो, तो पिचानवे आ गया। पिचानवे परसेंट, पिचानवे परसेंट का मीनिंग है कि 100 से 5 परसेंट कम, तो इसका मीनिंग आप डायरेक्ट ये कह सकते हैं कि यहां पर क्या हो रहा है अभी, 5 परसेंट का क्या है, लॉस है। 5 परसेंट का क्या है, लॉस। तो करेक्ट आंसर इज 5 परसेंट का क्या है, लॉस है। Option number C is the correct answer. Option number C जो है उसका बिल्कुल सही आंसर होगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाँ भाई इसको सॉल्व करो। चलो भाई फटाफट इसका जवाब दीजिए। आपको इनमें रिलेशन बताना है। आपसे कहा गया है कि x equal to point two five के ऊपर की पावर कितनी, वन बाई टू या रूट कह लीजिए। हम्म? इधर y इक्वल टू है ज़ीरो पॉइंट फाइव फोर की पावर कितना भाई, टू, और ये z है भाई, z की वैल्यू है कितने भाई, ज़ीरो पॉइंट टू वन सिक्स की पावर वन बाई थ्री, ऐसा कुछ हमसे कहा गया है। ठीक है। हाँ अनामिका बताइए भी कौन सा क्वेश्चन में प्रॉब्लम है, कौन से क्वेश्चन में प्रॉब्लम है ये बता दो फटाफट, बहुत जल्दी से ये बताइए कौन सा क्वेश्चन नहीं समझ में आया। नाइन्थ वाले में दिक्कत है तो बताओ, इसमें तो कुछ था ही नहीं। एक, एक हज़ार चालीस जो है वो एक सौ चार परसेंट के, क्योंकि चार परसेंट का प्रॉफिट था। नाइन फिफ्टी कितने परसेंट के बराबर, नाइन्टी फाइव परसेंट, तो इसका मीनिंग दिखाई दे रहा है कि पाँच परसेंट का लॉस है, क्योंकि हंड्रेड से पाँच परसेंट कम है, बस इतना था। आइए भाई इस पर आ जाइए वापस, <coughs> इनका जवाब दीजिए, जल्द से जवाब दीजिए कि यहां पर बताइए, यहां पर बताइए कि इनमें से कौन सा बिल्कुल सही है। देखो ऐसे केस में कुछ बच्चे बहुत गलत करते हैं, बहुत ज्यादा गड़बड़ कर देते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, यदि मैं यहां से पॉइंट हटाऊं तो नीचे कितना आ जाएगा भाई, हंड्रेड आ जाएगा। सिंपल सी बात है, सिंपल सी बात है, सभी को पता है। ठीक है, इसका पॉइंट हटाऊंगा तो कितना आ जाएगा, नीचे टेन आ जाएगा, ये बात भी समझ में आती है। इसका पॉइंट हटाऊंगा तो नीचे कितना आ जाएगा, थाउजेंड आ जाएगा। अब यहीं से हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है, कैसे, जरा देखो ऊपर क्या है, स्क्वायर रूट है, तो 25 का स्क्वायर रूट कितना होता है, पांच, बात समझ में आती है। हंड्रेड का कितना होता है, टेन, तो पॉइंट फाइव आ गया, बात समझ में आती है।
अब रही बात इनका स्क्वायर करना, यदि मैं इसका फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और हंड्रेड टेन का स्क्वायर हंड्रेड, तो आप कहेंगे sir zero one zero zero point one six आ गया। अब रही बात इसका, इसका क्या करना है भाई, क्यूब रूट। इसका क्यूब रूट यदि मैं करता हूं तो इसका क्यूब रूट कितना होता है सिक्स, और इसका क्यूब रूट होता है टेन, तो पॉइंट सिक्स आ गया। अब मुझे एक बात बताओ भाई, मुझे एक बात बताइए कि यहां पर है पॉइंट फाइव, यहां पर है पॉइंट वन सिक्स, वहां पर है पॉइंट सिक्स। अब मुझे ये बताओ इनमें से कौन बड़ा है और कौन छोटा है। हाँ, तो इनमें सबसे बड़ा तो है भाई z, भाई पॉइंट सिक्स जीरो बन रहा है, उससे छोटा है x, और x से छोटा क्या है भाई y। इनमें बहुत बच्चे गलत करके आएंगे भाई, जल्दबाजी में इसमें क्या होती है, गलतियां होती हैं। तो right answer is option number D is the correct answer. Option number D क्या है इसका बिल्कुल सही आंसर है। कुछ बच्चे तो सोचेंगे भाई सर यहाँ तो स्क्वायर हो रहा था, यहाँ स्क्वायर रूट है, वहाँ क्यूब रूट है, तो इसलिए ये नहीं भाई, ऐसा नहीं है। सबसे बड़ा क्या है z, उससे छोटा क्या है x, और उससे छोटा क्या है भाई y है। ठीक है, तो right answer is option number D is the correct answer. क्या बात समझ में आ गई? किसी को डाउट तो नहीं है इसमें, गलती तो नहीं करोगे ना आगे? इसमें गलती मत करना, बहुत ध्यान से इन क्वेश्चन को करने की कोशिश करना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या कहता है। हम्म भाई जेड कैसे बड़ा है, बहुत ही अच्छे भाई, जेड ऐसे बड़ा है, इसका स्क्वायर रूट, इसका क्यूब रूट करोगे तो किसका क्यूब होता है सिक्स का, ये किसका टेन का, तो पॉइंट सिक्स। अब एक बात बताओ, ये एक तरीके से पॉइंट सिक्स जीरो है, ये है पॉइंट फाइव जीरो और ये पॉइंट वन सिक्स। अब बताना जरा कौन बड़ा है, जेड बड़ा है या एक्स बड़ा है या वाई बड़ा है? हाँ, तो सबसे बड़ा तो जेड हुआ, उससे छोटा क्या हुआ एक्स हुआ, उससे छोटा क्या हुआ वाई हुआ, और ऐसा किसमें है, ऑप्शन नंबर डी में है। Good morning, good morning, good morning भाई। हम्म, चलिए अगला देखिए भाई, आया भाई। हम्म, अगला देखो, किसी वर्ग की प्रत्येक भुजा को 10% बढ़ा दिया जाए तो उसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, ये आपको बताना है। Good morning, good morning mister smart, Aarti good morning. हम्म, अब जरा एक बात सोचो भाई, यहां से इट मीन्स हर एक साइड को 10% बढ़ा रहा हूं तो एरिया कितने परसेंट बढ़ जाएगा ये हमें बताना है। तो देखो एरिया में चेंज का फॉर्मूला होता है, एरिया चेंज का होता है x plus y plus x y by hundred.
ये होता है। एक्स और वाई क्या है यहाँ पर? एक्स यदि मैं कहता हूं ये 10 प्लस 10, यहाँ पर 10 गुणा 10 अपॉन में कितना भाई 100, ऐसा कुछ है। यदि हम यहाँ से देखें तो 21 आ गया, तो डायरेक्ट आप ये कह सकते हैं 21%। तो करेक्ट आंसर इज 21% is the correct answer. Right answer is 21%, 21% is the correct answer. तो चेंज जो होगा वो 21% का क्या होगा, चेंज हो जाएगा। तो right answer is 21% is the correct answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म। चलो आगे देखो भाई, आगे क्या कहता है। आगे इसने ये कहा है किसी समबाहु त्रिभुज के परिवृत्त और अंतर्वृत्त की त्रिज्या में क्या अनुपात होता है। देखो यहाँ पर मैं कुछ चीजें आपको समझाऊंगा भी, ठीक है, नॉलेज के लिए। वैसे तो ये आधे सेकंड का क्वेश्चन है, लेकिन नॉलेज के लिए आपको कुछ चीजें समझाऊंगा। जैसे पहले समबाहु त्रिभुज, इक्विलेटरल ट्रायंगल, ठीक है ना। इक्विलेटरल ट्रायंगल में तीनों साइड बराबर होती है। इसमें यदि आप देखो मीडियन ड्रॉ करो या एंगल बाइसेक्टर ड्रॉ करो या फिर ऑल्टीट्यूड ड्रॉ करो, ठीक है ना, या परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, देखो यही एक ही लाइन, यही लाइन इसमें मीडियन होगी, यही इसमें परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगी, यही इसमें एंगल बाइसेक्टर होगी, और यही इसमें, यही इसमें क्या होगा भाई, ऑल्टीट्यूड भी होगा। और देखो जहां ये तीनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यही इसका सरकम सेंटर है, यही इसका इनसेंटर है, यही इसका सेंट्रोइड है, यही इसका ऑर्थो सेंटर है, तो सब यही है। अब ऐसे केस में याद रखो भाई, इसके यदि बाहर की तरफ सर्कल है, इसको कहते हैं भाई सरकम सर्कल। इसको क्या कहते हैं, सरकम सर्कल। हिंदी में कहते हैं भाई परिवृत्त। हिंदी में क्या कहते हैं भाई, परिवृत्त। अब हाँ, परिवृत्त में क्या होता है कि याद रखो कि इसकी जो रेडियस है, जो बाहर सर्कल है, इसकी रेडियस ये वाली होगी, ठीक है, और अंदर जो सर्कल होगा ये वाला, उसकी जो रेडियस होगी वो ये वाली होगी भाई, ये वाली होगी। अब एक बात बताओ, अभी अभी मैंने इसको ये भी कहा कि ये यही इसका सेंट्रोइड भी है, हाँ ये इसका क्या है, सेंट्रोइड, ठीक है ना। अब जो सेंट्रोइड होता है वो मीडियन को किस रेशो में बांटता है, टू इज टू वन की। अरे भाई जब मीडियन भी यही है, एंगल बाइसेक्टर भी यही है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी यही है, ठीक है ना, ऑल्टीट्यूड भी यही है, तो बस ये याद रखिए कि यही इसका ऑर्थो सेंटर है, यही सरकम सेंटर है, यही सेंट्रोइड है, यही इंसेंटर है, सब कुछ यही है। तो सेंट्रोइड जो है वो मीडियन को किस रेशो में बांटता है? टू इज टू वन की रेशो में बांटता है। तो इसका मीनिंग मीडियन किस रेशो में बांट गया? टू इज टू वन की। तो इसका मीनिंग ये वाली रेडियस और इस रेडियस में टू इज टू वन का, तो दोनों रेडियस में इट मींस जो सरकम सर्कल है, सरकम रेडियस जिसे हम कहते हैं, इन सर्कल जिसे हम इन रेडियस कहते हैं, सरकम रेडियस और इन रेडियस जो होंगी दोनों की जो रेडियस है वो किस रेशियो में होगी? टू इज टू वन की रेशियो में होगी। तो रटने की जरूरत नहीं। अब रेडियस भी बता देता हूं, यदि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है हमारा जिसकी साइड ए ए है, तो इसकी रेडियस जो आर कैपिटल आर ए लिख लीजिए, ए अपॉन में रूट थ्री, और इन रेडियस की बात करता हूं तो ए अपॉन में टू रूट थ्री, तो ए अपॉन में रूट थ्री और ए अपॉन में टू रूट थ्री, ऐसा कुछ हुआ करता है। क्लियर है? बातें समझ में आती हैं? किसी को डाउट तो नहीं है? चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है। हाँ, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, किसी राशि पर दस प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज 625 है, तो उसी राशि पर दुगने समय के लिए वार्षिक दर प्रतिशत आधी होने पर साधारण ब्याज कितना होगा, ये आपको बताना है। क्लियर है? अब जरा यहां पर समझिए, पहले उसने कहा किसी राशि पर, हमें पैसा पता ही नहीं कितना पैसा है, दस परसेंट के हिसाब से पर एनम के हिसाब से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कंपाउंड इंटरेस्ट कितना है भाई, पांच सौ पच्चीस रुपए है। तो आर की वैल्यू कह रहा है भाई दस परसेंट कह रहा है, दस परसेंट का मीनिंग क्या होता है, one by ten, one by ten. तो यदि हम यहां से देखें तो प्रिंसिपल और एक तरीके से यहां अमाउंट, तो दस से कितना भाई ग्यारह, और फिर वही दस से कितना भाई ग्यारह, ये बात समझ में आती। अब यदि आप यहां से, हाँ यहां देखो दस से ग्यारह कैसे किया, यदि दस रुपए प्रिंसिपल है तो एक, एक रुपए का इंटरेस्ट है तो वो ग्यारह रुपए अमाउंट हो जाएगा, फिर अगले साल दस से ग्यारह के रेशो में ही हो जाएगा। तो यहां से देखो कि दस की दस में गुणा करेंगे तो सौ, यहां पर एक सौ इक्कीस। तो हमने यहां से ये क्या सीखा, यदि प्रिंसिपल सौ रुपये है तो अमाउंट जो हो रही है वो कितने, दो साल के बाद की अमाउंट है कितनी, एक सौ इक्कीस, तो इंटरेस्ट कितना है, कंपाउंड इंटरेस्ट जो सी आई है वो कितना है, वो हमारा इक्कीस रुपये है। इतनी बात तो समझ में आया। अब लेकिन आगे बढ़ते हैं, उसने कहा यदि उसी राशि पर, इसका मीनिंग सौ रुपए पर ही दुगने समय, इसका मीनिंग टाइम क्या कर दिया उसने, टाइम कर दिया, पहले दो साल था तो टाइम कर दिया अब चार साल। और उसने कहा वार्षिक दर प्रतिशत आधी होने पर, तो आर जो कर दिया उसने पांच परसेंट, तो इसका मीनिंग ये हुआ कि एक साल का पांच परसेंट तो चार साल का बीस परसेंट।
तो इसका साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, इसका कितना भाई हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट समझ में आया कहां से आया? ट्वेंटी परसेंट यहां से आया क्योंकि एक साल का पांच परसेंट है तो चार साल का बीस परसेंट है, तो इसका बीस परसेंट बीस हो गया। अब आपसे पूछा क्या है कि भाई ये बताओ उसका साधारण ब्याज कितना होगा। अब देखो यहां पर कंपाउंड इंटरेस्ट है इक्कीस और वहां पर कितना भाई पांच सौ पच्चीस। अब कंपैरिजन कर देना, बाकी कुछ नहीं करना। यहां पर कंपाउंड इंटरेस्ट है पांच सौ पच्चीस है, लेकिन हमारे हिसाब से कितना आया था इक्कीस। कितना गुना हो रहा है? आप कहेंगे सर पच्चीस गुना हो रहा है। वही चीज इसमें भी क्या कर दो भाई पच्चीस गुना, पच्चीस गुना यदि मैं करूंगा तो कितना आ जाएगा भाई पांच सौ। तो करेक्ट आंसर इज पांच सौ। तो राइट आंसर इज पांच सौ रुपये क्या होगा उसका सिंपल इंटरेस्ट हो जाएगा। वेरी गुड वेरी गुड भाई, बनिए बनिए। क्लियर है इतनी बातें समझ में आती हैं? चलिए आगे बढ़िए। अब जरा अगला क्वेश्चन देखिए भाई। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, उसने ये कहा प्रत्येक रविवार को रक्षा नाम है भाई, रक्षा नाम है, रक्षा तीन मील जॉगिंग करती है, ठीक है, प्रत्येक रविवार को तीन मील जाती है और सप्ताह के शेष दिनों में वह प्रत्येक दिन पिछले दिन की अपेक्षा एक मील अधिक जॉगिंग करती है। तो इसका मीनिंग यदि यहां संडे है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे, ऐसा कुछ। उसने कहा संडे को तीन जाती है, तीन मिल जाती है, तो अगले दिन जो जाएगी इससे एक ज्यादा, तो यहां चार, फिर पांच, फिर छह, सात, आठ, नौ। और उसने पूछा है कि दो वीक में वो कितने मील जाएगी, ये आपको बताना है। तो पहले इस वीक में देख लो, उसका डबल कर देंगे। इस वीक में देखें तो कितना जा रही है जरा वो देख लेते हैं भाई। यहां पर है कितने भी, यहां पर है तीन, फिर चार, फिर पांच, छह, सात, आठ, नौ, ऐसे ही चल रहा है ना। चलो अब जोड़ दो भाई, चार तीन सात और पाँच बारह, छः अट्ठारह, सात पच्चीस और तैंतीस और नौ बयालीस, फोर्टी टू। तो एक वीक में फोर्टी टू, तो दो वीक हो गए तो कितना भाई एटी फोर। तो करेक्ट आंसर इज 84 मील जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो राइट आंसर, हाँ right answer is 84 is the correct answer. Clear है, समझ में आया भाई? देखो आसान क्वेश्चन था, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं था। चलिए अगला, अब उसने ये कहा यदि एक वृत्त को छह बराबर भागों में बांटा जाता है, एक वृत्त है जिसको छह बराबर भागों में बांटा गया, तो बने हुए प्रत्येक कोण की माप क्या होगी, जो एंगल बनेगा वो कितना। भाई एक बात बताओ, ये देखो यहां ये सर्कल है, सर्कल का सेंटर, सेंटर पर कितने डिग्री होता है? आप कहेंगे सर 360 डिग्री होता है। और जब 360 डिग्री होता है और उसको हमने छह इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया तो डिवाइडेड बाय सिक्स, तो इसका मैंने ईच एंगल कितना भाई 60 डिग्री, तो correct answer is 60 degree is the correct answer. तो राइट आंसर कितना हो जाएगा भाई 60 डिग्री, क्योंकि छह इक्वल पार्ट्स में हमने बांट दिया था। क्लियर है? चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा, जरा आपसे पूछा गया है, इसको सरल कीजिए, सिंप्लीफाई करना है। इसने लिखा root thirty two minus root eighteen upon में रूट फिफ्टी और प्लस रूट एट, ऐसा कुछ कहा है। रूट थर्टी टू को आप कैसे लिख सकते हो भाई? इसने सोलह दूनी बत्तीस होता है, सभी को पता है, सोलह दूनी बत्तीस होता है, और सिक्सटीन इंटू टू लिख सकते हैं ना इसको, और सिक्सटीन का रूट होता है भाई four, four root two minus nine into two, भाई नौ दूनी अट्ठारह होता है और नौ का रूट कितना होता है तीन, तो भाई थ्री रूट टू अपॉन में यहां पर पचास का रूट होता है भाई पांच रूट टू और आठ का होता है भाई कितना भाई टू रूट टू। बात समझ में आती है? यदि मैं इसमें से इसको माइनस कर दूं तो रूट टू अपॉन में कितना भाई seven root two, root two से रूट टू कैंसिल, तो one by seven is the correct answer. तो इसका जो सही आंसर होगा one by seven is the correct answer. Clear है? तो वन बाई सेवन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हाँ, बी नहीं ए आंसर आएगा भाई, तो सब में रूट टू आ रहा है ना, ठीक है ना भाई। जब यहां पर सब में रूट टू आ रहा है तो फोर रूट टू में से थ्री रूट टू माइनस कर दिया तो one root two, root two बचा, अपॉन में कितना सेवन रूट टू, तो one by seven is the correct answer. One by seven जो होगा वो इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, वन बाई सेवन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? बात समझ में आती है? चलो आगे बढ़ो। देखो भाई अगला क्वेश्चन देखो, अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार। देखो इसने क्या कहा, थर्टीन अपॉन में फिफ्टी फाइव को दशमलव में बदलिए। अब देखो क्वेश्चन तो कहने का, हाँ क्वेश्चन तो बहुत आसान है, हम्म इसमें भी लेकिन बच्चे बहुत गड़बड़ करते हैं, इसमें गड़बड़ियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, ठीक है ना। अब इसके लिए क्या करना है, इसके लिए क्या करना है, देखो हमेशा कोशिश किया करो जब भी ऐसा है कि दशमलव भिन्न में बदलने के लिए कहता है, हाँ, यहां पर हमेशा, यहां पर क्या करना है, नीचे डिनोमिनेटर में जीरो बनाने की कोशिश करनी है। अब जब नीचे पांच है पचपन है तो जीरो तो आसानी से बनाए जा सकते हैं, हाँ इंटू टू ऊपर भी तो इंटू टू नीचे भी कर दिया।
कर दिया भाई, ये 26 तो यहाँ पर कितना 110 हो गया, ठीक है। अब आप क्या करो भाई, यहां से देखो, यहां से आप देख लीजिए भाई कितना, यहां से 11 से ये 10 बार, ये 11 से 11 दूनी 22, हम्म बचा कितना 4, 40 हो गया, 11 तिया 33, इसका मीनिंग ये वाला आ जाएगा। क्लियर है? तो यहां से जो बना इतना बना, 10 से डिवाइड हो जाएंगे तो point two three six is the correct answer, ठीक है ना। चलें आगे बढ़िए, चलिए समझ में आई चीज। तो कई बार ऐसे क्वेश्चन में हम गड़बड़ करते हैं, तो हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है, कोशिश वही करनी है कि डिनोमिनेटर में जीरो बना ले, जिससे कि हमारे लिए आसान हो जाए चीज़ें। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अगला, उसने हमसे क्या कहा, इसने कहा 4 सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। देखो एक घन है, क्यूब है, उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल नहीं समझ में आया। देखो बेटा इसमें कुछ नहीं था, हमने क्या किया, हमने 2 से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे इसलिए कर लिया, उसका बेनिफिट ये है कि जैसे ही हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हमारा कितना बन जाएगा, 110 बना। It means हमें जीरो मिल गई, और जीरो मिलने से कैलकुलेशन हमारी बिल्कुल आसान हो जाती है, <clears throat> ठीक है ना। अब यहां से क्या करना है, 11 से इसको डिवाइड, 11 से इसको डिवाइड, आसानी से हो जाएगा, फिर बस पॉइंट ही तो लगाना है। हाँ चलो अब ये देखो इसने क्या कहा, 4 सेंटीमीटर भुजा वाले एक घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। चलो भाई बताओ इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, टोटल सरफेस एरिया क्या होगा। भाई सिक्स ए स्क्वायर होता है, होता है ना, 6, ए की वैल्यू कितनी है भाई 4, 4 का स्क्वायर 16, छिकम छियानवे, नाइन्टी सिक्स आ जाएगा, तो 96 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है ना। तो right answer is 96 centimetre square. अगला देखो भाई, अगला क्या कहता है। हाँ देखो अगले क्वेश्चन में ये कहा, एक कार ढाई घंटे में बासठ किलोमीटर प्रति घंटे की प्रति घंटा और वन वन बाई फोर आवर में सिक्सटी एट किलोमीटर पर आवर की चाल से चलती है, यात्रा करती है, तो तय की गई कुल दूरी में इसकी औसत चाल क्या होगी। It means overall total journey में उसकी एवरेज स्पीड क्या है ये बताना है। अब देखो उसके लिए हमें बस एक छोटा सा काम करना है, क्या एलिगेशन लगा दिया करो, क्योंकि ओवरऑल पूछ लिया, दो ही पार्ट है। देखो एक बात सुनो, कुछ पार्ट को हमने 62 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से और बाकी के पार्ट को हमने 68 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और हमसे ओवरऑल पूछा है कंबाइन करके क्या है, लेकिन एक पार्ट को, इस पार्ट को मैंने कितने में, टू एंड हाफ आवर में, और इसको हमने one one by four hour में, ऐसे ही ना। एक बात बताओ, यदि आप स्पीड में एलिगेशन लगाते हो तो रेशो किसका मिलता है, टाइम का। तो यहां पर टाइम का रेशो हमें क्या दिखाई दे रहा है, one is to two is to one का। भाई इसका दुगना ही तो है भाई, ये क्या हो रहा है भाई, इसका दुगना है, इसका डबल हो रहा है, तो रेशो क्या है, टाइम का रेशो क्या है, टू इज टू वन। अब हमें बताना है यहां वाला पार्ट। अब इसको फाइंड करने का तरीका क्या है, मैंने आपको ये चीज पहले भी बताई थी, इन दोनों में छोटा कौन सा है, ये वाला है, इसके सामने वाली वैल्यू निकालनी है, मेन टारगेट यहाँ वाला है, जो भी वैल्यू आती है उसको जोड़ देना, ये वाली चीज आ जाएगी, क्लियर है, एवरेज आ जाएगा। अब इसके लिए क्या करें, यहां से इनका डिफरेंस कितने का है भाई, छह का। अब इस छह को टू इज टू वन के रेशो में बांटो, तो सिक्स इंटू वन बाई कितना भाई, थ्री कर दिया भाई, ये टोटल थ्री है, थ्री वन आउट ऑफ थ्री, यहां से कितना टू, तो इसका मीनिंग टू ऐड करेंगे सिक्सटी फोर किलोमीटर पर आवर उसकी ओवरऑल जर्नी की एवरेज स्पीड आ जाएगी। तो right answer is 64 kilometre per hour. तो ये वाला जो तरीका ना बहुत बढ़िया है, बहुत आसान सा है। दोबारा बता रहा हूं, कुछ पार्ट को उसने इट मीन्स ढाई घंटे वो चला 62 की स्पीड से, वन वन बाई फोर आवर चला 68 की स्पीड से। हमें पता है यदि स्पीड में हम एलिगेशन लगाते हैं तो टाइम का रेशो मिलता है, स्पीड में एलिगेशन लगाया तो टाइम का। अब आप कहेंगे सर टाइम का ही क्यों मिलता है, क्योंकि यहां पर देखो किलोमीटर पर आवर, डिनोमिनेटर में क्या है, आवर है ना, डिनोमिनेटर में आवर है, तो समझ जाओ कि हमें जो रेशो मिलेगा वो टाइम का रेशो मिलेगा। हाँ ठीक है ना, समझ में आती है। यहां पर जो रेशो हुआ टू इज टू वन का रेशो हो गया, और जब भाई टू इज टू वन का रेशो हो गया तो इनका जो डिफरेंस है उसको टू इज टू वन की रेशो में बांटना है। अब छह को टू इज टू वन की रेशो में बांटोगे, यदि वो बनता भी है तो चार और दो बना, तो या तो इसमें दो जोड़ दो या इसमें से चार घटा दो, तो बात एक ही है। तो राइट आंसर कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर। ठीक है ना। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट देखिए भाई। अच्छा ये जो लॉजिक है ना, ये बड़ा ही शानदार लॉजिक है, इससे क्वेश्चन बहुत आसानी से किए जा सकते हैं। हम्म। अगला देखिए, उसने क्या कहा, थर्टीन प्लस ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाई, अब इसको डायरेक्ट टेन लिख दूं भाई, तीन और सात तीन दस, ठीक है ना, माइनस कितना भाई ट्वेल्व, इतना हो गया। देखो भाई यहां से ये तो thirteen minus twelve that is one, और प्लस कितना यहां से two point five, answer is three point five is the correct answer. तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो right answer is three point five is the correct answer. Three point five इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
<coughs> अगला आ जाओ। हम्म, अब उसने क्या कहा अगले क्वेश्चन में देखो क्या कहा उसने। ये कहा शिवम को उसकी परीक्षा में चार सौ बानवे अंक प्राप्त होते हैं, 492 मा-, मार्क्स मिले उसके, 492 मार्क्स आए हैं उसके, और उसको 12 अंक और अधिक प्राप्त होते, यदि 12 नंबर और मिल जाते तो उसके प्राप्तांकों का प्रतिशत 84% होता। ठीक है, तो उसकी परीक्षा में अधिकतम कितने अंक प्राप्त कर सकता था, तो इट मीन्स जो पेपर था वो कितने नंबर का था ये बताना। अब कहने का मीनिंग ये जो 84% है वो कितने के बराबर हुआ ये देखो, उसके कितने मार्क्स आए थे, उसके मार्क्स आए थे भाई कितने, चार सौ बानवे। ये उसने कहा यदि 12 नंबर और आ जाते तो 84% बन जाते, तो इसका मीनिंग 12 और जोड़ दूंगा तो कितने आ जाएंगे, 504। 504 भाई 492 में यदि मैं 12 ऐड करता हूं तो कितने बने भाई, 504। तो 84% किसके बराबर है, 504 के बराबर है, तो 100% किसके बराबर होगा ये हमें देखना है। तो 504 इंटू हंड्रेड अपॉन में कितना भाई, 84। बात समझ में आती है, इतनी बात तो सभी को समझ में आ जाएगी, ठीक है ना। और यहां से यदि हम देखें, हम्म, कैंसिल आउट हो रहा है, 4 से देखें, चार एकम चार, बचा हो गया, बचा 10, चार दूनी आठ, चार छः चौबीस। चार से यदि हम देखें तो चार दूनी आठ और चार एकम चार, ये कितनी बार भाई, छः बार, तो 600 नंबर का पेपर आ जाता है। तो करेक्ट आंसर इज कितना भाई, 600 नंबर, 600 मार्क्स का वो पेपर था, 600 नंबर का पेपर था। हम्म, ठीक है, चलिए आगे देखिए भाई अगला क्वेश्चन क्या है। देखो इसने कहा यदि आप five x square minus six x plus five में से माइनस कर रहे हैं, क्या माइनस कर रहे हैं, देखो इसमें से यदि आप माइनस कर रहे हैं क्या, माइनस का एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स प्लस एट यदि आप माइनस करते हैं तो आपको क्या प्राप्त होगा ये आपको बताना है। देखिए भाई five x square minus six x plus five plus x square plus x minus eight, यहां पर यदि आप देखें तो five x square plus x square that is six x square, minus का सिक्स एक्स और प्लस का एक्स तो माइनस का फाइव एक्स, और प्लस का फाइव और माइनस का एट दैट इज माइनस का थ्री। तो राइट आंसर ये प्राप्त क्या हुआ, six x square minus five x minus three. Option number C is the correct answer. Option number C जो है, हाँ ठीक है, हम्म, चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, हाँ अगला बताइए। उसने हमसे क्या कहा, उसने हमसे ये कहा है कि भाई 28 मीटर व्यास वाले हैं, 28 मीटर व्यास वाले एक वृत्ताकार मैदान को समतल करने की लागत क्या होगी। भाई आपको डायमीटर दे दिया है, लागत क्या होगी यदि 125 रुपये प्रति वर्ग मीटर का शुल्क है। यदि एक मीटर को इक्वल करते हैं, समतल करते हैं, तो उसके लिए हाँ कितना भाई 125 रुपये लगते हैं, उसके लिए 125 रुपये लगते हैं। अब क्या करें भाई, सिंपल सी बात यह है कि भाई एरिया निकालना है। एरिया क्या होता है भाई, pi R square, pi R square. तो पाई की वैल्यू बाईस बट्टे सात, आर कितना रखेंगे भाई, देखो भाई 28 क्या है, ये व्यास है, डायमीटर है, तो रेडियस हो गई 14, 14 इंटू 14, सात से कितनी बार भाई, दो बार, तो ये एरिया आ गया। तो एरिया आ गया 22 इंटू टू इंटू फोर्टीन, ये तो हमारा एरिया आ गया। और किस रेट से है भाई, हम्म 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 ठीक है, किस कितने का खर्चा भाई, 125, तो 125, हम्म ठीक है, चलो भाई इनको सॉल्व कर लो। अब देखो भाई इनको सॉल्व करने का तरीका क्या रखें। देखो यहाँ पर कुछ बच्चे कैलकुलेशन में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देंगे, थोड़ा दिमाग लगाते हैं भाई। क्या दिमाग लगाते हैं, देखो 125 की इसमें गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 250 हो जाएगा। 250 में 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 1000 बन जाता है। तो भाई मैं इसको क्या कर रहा हूँ, 22 को लिख रहा हूँ 11 गुणा 2। देखो कैलकुलेशन करने का तरीका, गुणा 2, <coughs> इसको 2 गुणा मैंने 7 लिख लिया, और इंटू कितना भाई 125। अब देखो ये जो है तीनों की प्रोडक्ट आ गई 8, और 8 इंटू वन ट्वेंटी फाइव याद रखो 1000 होता है, ठीक है ना। और 1000 तो वो 11 इंटू सेवन सेवेंटी सेवन, तो correct answer is 77,000 is the correct answer. 77,000 जो होगा उसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कितना भाई, C. Option number C is the correct answer, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। हम्म भाई 11 से तो ऊपर वाला भी डिविजिबल है, 66 वाला भी होगा, ठीक है। चलिए अगला देखो, अगला क्या कहता है भाई। Good morning, good morning. देखिए भाई उसने क्या कहा, 12 23 45, नवासी और नेक्स्ट नंबर क्या है ये आपको बताना है, इसको बताइए। ठीक है, फटाफट इसका जवाब दीजिए। यहाँ पर क्या आएगा, इसकी वैल्यू क्या होगी। देखो इस प्लेस पर क्या आएगा। देखो यहाँ से हम एक तो चल सकते हैं गैप से, दूसरा यदि हमें दिखाई दे रहा है कुछ मल्टीपल में कुछ पैटर्न दिखाई दे रहा है तो वैसे भी चल सकते हैं। यहाँ से यहाँ की तरफ चलते हैं तो मल्टीप्लाई बाई टू माइनस वन, बारह दूनी चौबीस, चौबीस में से एक तो तेईस, तेईस दूनी छियालीस माइनस वन पैंतालीस, पैंतालीस दूनी नब्बे माइनस वन। इसी तरह इसमें मल्टीप्लाई बाई टू, क्लियर है, और माइनस वन यदि मैं कर दूंगा तो पहले तो इसका दुगना कर दूं, 178 माइनस वन, वन सेवेंटी सेवन, तो correct answer is 177 is the correct answer. तो राइट आंसर इज 177, इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला बताइए। हम्म, इसने क्या कहा कि 2 3 3 4 6 7, इनका हमें माध्य बताना है। माध्य इट मीन्स मीन बताना है। अब इनका मीन बताना है तो सम अपॉन में नंबर, इनका सम कितना आ जाएगा जरा देख लो भाई। इसको इसको जोड़ा तो 10 आया, इसको इसको जोड़ा 10 आया तो 20 तो ये हो गया, और 5 ये 25, और 25 डिवाइडेड बाई कितना भाई, 1 2 3 4 5 6, 6 से 6 चौक 24, 4 पॉइंट समथिंग आएगा। अब 6 चौक 24 बचा 1, हो गए 10, 6 कम 6 बचे 4, 6 छंग 36, 6 सत्ते 42, वही सिक्स सेवन के, सॉरी फोर पॉइंट वन सेवन के अराउंड आ जाएगा। तो right answer is this one, option number B. हम्म, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट देखिए। अब देखो इसने क्या कहा, इसने हमसे ये कहा है कि क्वेश्चन नंबर 6 में, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, बहुलक बताना है। बहुलक जिसको इंग्लिश में कहते हैं भाई, इसका मोड बताइए, इसका मोड क्या होगा। क्लियर। अब मोड का मीनिंग है जिसकी फ्रिक्वेंसी ज्यादा हो, जिसकी फ्रिक्वेंसी ज्यादा, इट मीन्स जो ज्यादा बार आया होगा वही उसका क्या है अभी बहुलक है। जैसे हमें हमारे पास लिखा है क्या है, 1, 1 by two, one by two, three by four, three by four, two, फिर वन बाई टू, फिर वन बाई फोर, फिर वन बाई फोर, ऐसा लिखा है ना। अब ये सोचो हमें निकालना क्या है कि इसका बहुलक क्या है। बहुलक का मीनिंग है मोड, और मोड का मीनिंग बहुलक को क्या कहते हैं भाई इंग्लिश में मोड, और मोड का मीनिंग है जिसकी फ्रीक्वेंसी आवृत्ति ज्यादा बार आया हो, ऐसा नंबर जो सबसे ज्यादा बार आया हो। अब इनमें सबसे ज्यादा बार तो कौन आया, वन बाई टू, क्योंकि वन बाई टू आया भाई 3 बार, थ्री बाई फोर आया 2 बार, वन बाई फोर दो बार आया, तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा भाई, one by two is the correct answer. One by two जो होगा उसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ो।
अब देखो इसने क्या कहा, एक वस्तु है, एक वस्तु को चार परसेंट और दस परसेंट के लाभ में बेचने पर विक्रय मूल्य में तीन का अंतर है। विक्रय मूल्य में कितने का अंतर है भाई? तीन का। भाई उनके सेलिंग प्राइस में थ्री रुपीज का डिफरेंस है भाई। चार परसेंट के प्रॉफिट पर और दस परसेंट के प्रॉफिट पर बेचने पर हमें कितने का प्रॉफिट का डिफरेंस है सेलिंग प्राइस में, दोनों सेलिंग प्राइस में कितने का डिफरेंस है भाई? तीन रुपए का। तो दोनों विक्रय मूल्यों का अनुपात क्या होगा? अब देखो हमसे वैल्यू नहीं पूछी, हमसे रेशो पूछा है। अब जब रेशो पूछा है तो ये चीज और भी आसान हो गई। कैसे आसान हो गई? मान लो कॉस्ट प्राइस सौ रुपए है, सौ रुपए कॉस्ट प्राइस है। अब पहले कह रहे हैं भाई चार परसेंट का प्रॉफिट, तो एसपी कितना हो जाएगा एक सौ चार, फिर दस परसेंट का प्रॉफिट तो एसपी कितना हो जाएगा एक सौ दस। तो इनका रेशो यदि हम देखेंगे तो कितना आ जाएगा fifty two is to fifty five. तो correct answer is fifty two is to fifty five. Option number C is the correct answer. Option number C जो होगा उसका बिल्कुल सही हो जाएगा। इस तीन से कोई मतलब नहीं था यहाँ, इस तीन का कोई काम ही नहीं था। क्यों? क्योंकि हमसे केवल ये पूछा है कि उनका रेशो क्या था। ठीक है, अगला दे देखिए, उसने कहा यदि x एक सम संख्या है, x एक इवन नंबर है, तो अगली विषम संख्या क्या है? तो नेक्स्ट जो है वो विषम संख्या क्या है ये आपको बताना, विषम संख्या क्या है। अब जब विषम संख्या तो अगला ही नंबर x प्लस वन ही हो जाएगा, बस सिंपल सी बात है। हम्म, अगला नंबर क्या होगा भाई? इवन फिर ओड फिर इवन फिर ओड, ऐसे ही तो चलता जाता है, इवन ओड इवन ओड ऐसे ही चलता है ना। तो यदि x इवन है तो अगली क्या होगी? ओड, और ओड होगी तो x plus one is the correct answer. ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या कहता है? नेक्स्ट ये कहता है भाई, हम्म, एक आयत का क्षेत्रफल, एक आयत है, इट मींस रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल का एरिया 42 सेंटीमीटर स्क्वायर है, यदि उसकी लंबाई 7 सेंटीमीटर है तो उसकी परिधि का पता लगाओ भाई। हम्म, देखो सिंपल सी बात ये है, ये रेक्टेंगल है, इसका एरिया कितना है भाई? 42 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है ना। और इसकी एक साइड ये 7 है तो दूसरी क्या हो जाएगी 6, सात छंग बयालीस, यही तो होता है ना, सेवन सिक्स फोर्टी टू। अब यहां से हमसे पूछा क्या है इसका पेरीमीटर क्या होगा? अरे भाई पेरीमीटर निकालना है तो ये 7 तो ये 7 ये 6 हो गया, आमने सामने वाली बराबर होती है। अब यहां से देखो 7 और जो 6 कितना भाई 13, 13 दूनी 26, तो correct answer is 26 is the correct answer. तो उसकी जो सरकमफेरेंस हो जाएगी वो 26 हो जाएगी। क्लियर है? चलिए आगे देखो, देखिए भैया अगला क्वेश्चन ये कहता है कि भाई टेन की पावर नाइन इंटू टेन की पावर टू डिवाइडेड बाई टेन की पावर थ्री, ये कहा गया है। तो बताइए भाई इसको सॉल्व करना है। अब आप एक बात सोचो, ध्यान से समझना, टेन की पावर नाइन इंटू टेन की पावर टू अपॉन में टेन की पावर थ्री। इसके लिए बस आपको एक काम करना है। देखो टेन की पावर कितनी हो गई, इलेवन हो गई ऊपर, क्योंकि बेस सेम होती है तो पावर ऐड हो जाती है। यहाँ पर अपॉन में टेन की पावर थ्री, ये ऊपर जाएगा तो टेन की पावर कितना भाई, eleven minus three that is eight, तो राइट आंसर इज टेन की पावर एट। तो राइट आंसर इज टेन की power eight, option number A is the correct answer. Option number A जो होगा वो बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, तो भाई ये था आज का हमारा सेशन जिसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन किए। तो कल एक और सेशन में लेकर आऊँगा। तो क्वेश्चन सारे ही अच्छे हैं, क्वेश्चंस को बड़े ध्यान से समझते जाइएगा, सीखते जाइएगा, बहुत हेल्प करने वाले हैं ये क्वेश्चंस। ठीक है, और इसकी पीडीएफ अभी मैं जो टेलीग्राम अकाउंट है vitul sharma studyiq, मैं वहां पर आपको अवेलेबल करा दूंगा, आप वहां से ले लीजिएगा। क्लियर? तो अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।